मैंने अभी हाल ही में काफ़ी सस्ती कीमत में ये Impact Wrench परचेस किया है। ये Impact Wrench काफ़ी पावरफुल है और आप देखेंगे आसानी से कार के नट इसने खोल दिए। इससे मैंने अमेजन से ऑर्डर किया था, पैकेज हमें कुछ इस तरह से रिसीव हुआ था। चलिए हम सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। मैं आगे वीडियो में आपको इस Impact Wrench का टेयर डाउन यानी what inside और टेस्टिंग भी करके दिखाऊंगा। ये Impact Wrench इस तरह के स्टोरेज बॉक्स में मुझे रिसीव हुआ है। चलिए बॉक्स को खोलते हैं। आप देखेंगे इसमें केवल टूल ही है, बैटरीज नहीं है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास बैटरीज पहले से ही हैं तो आप केवल टूल भी परचेस कर सकते हैं। बॉक्स में ही इंस्ट्रक्शंस मैनुअल मिलता है। हालांकि मैं वीडियो में आपको इस Impact Wrench के बारे में सारी ज़रूरी जानकारी दे दूंगा, जिससे आप इसे आसानी से यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ज़्यादातर अमेजन पर जो सेलर हैं वो बैटरीज के साथ ही टूल सेल करते हैं, लेकिन ये जो ब्रांड है krost, ये केवल टूल भी आपको अगर परचेस करना है तो वो भी आप इनसे परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर बैटरी लगती है और बैटरी के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें हाई डिस्चार्ज रेट वाली बैटरी लगाई जाती है। ये न्यूबीट हैमर ड्रिल की बैटरी है जो कि टेन सी डिस्चार्ज रेट वाली है, तो इसमें ये Impact Wrench काफ़ी अच्छे से काम करेगा। चलिए अब मैं इसके कुछ फंक्शंस जो हैं उनके बारे में आपको जानकारी देता हूँ। यहाँ पर एक पुश बटन है जिसको प्रेस करके आप देखेंगे इसमें बैटरी के लेबल का इंडिकेटर आता है, साथ ही ये स्पीड जो है उसको भी दिखाता है। इस समय मैक्सिमम स्पीड है। मैक्सिमम स्पीड में आप वेरिएबल स्पीड जो है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे जैसे इसका ट्रिगर स्विच आप जितना ज़्यादा प्रेस करेंगे स्पीड उतनी ही तेज़ी से बढ़ती जाएगी। यहाँ पर ये लो स्पीड हो गई। लो और हाई दो तरह की स्पीड है, उसी से इसके टॉर्क का पावर जो है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी इसके रोटेशन जो है वो क्लॉकवाइज थे, यानी नट को टाइट करने की दिशा में। अब हम नट को लूज करने की दिशा में देखते हैं। आप देखेंगे ट्रिगर स्विच मैं प्रेस करता हूं और ये स्टॉप हो जाता है। इससे ए बी आर यानी ऑटो बोल्ट रिलीज फीचर भी कहते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे ऑफ भी कर सकता हूँ। जब ऑफ कर देंगे तो ये लगातार रोटेट होती है और ए बी आर एक्टिव रखने पर ये कुछ देर चलने के बाद स्टॉप होगा। इसे कैसे यूज़ करना है और कैसे फंक्शन सेलेक्ट करना है ये आपने जान लिया। चलिए बैटरी को हम निकाल देते हैं। मैं यहाँ पर इसका जो ब्रेक अवे टॉर्क है उसे आपको दिखाता हूँ। 350 न्यूटन मीटर इसका मैक्स टॉर्क है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस Impact Wrench के हेड के ऊपर एक प्लास्टिक का कवर है जो कि डस्ट से इसे प्रूफ करता है। इस Impact Wrench का जो सॉकेट है उसे मैं निकाल कर आपको दिखाता हूँ। इसमें एक लॉक पिन लगती है जो कि सॉकेट को इसके सॉकेट ड्राइव के साथ में लॉक कर देती है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये Impact Wrench 21 नंबर के इस सॉकेट के साथ में ही आता है। दूसरे सॉकेट आपको साथ में नहीं मिलेंगे, वो आपको अलग से ही बाई करने पड़ेंगे। इसका सॉकेट ड्राइव आप देखेंगे वन बाई टू इंच का है और इसमें एक होल है जिसमें पिन जो है वो सॉकेट को लॉक करती है। अंदर हैक्स बिट भी आप लगा सकते हैं वन बाई फोर इंच की। चलिए अब मैं इस Impact Wrench को आपको खोल कर दिखाता हूँ। सबसे पहले ये रबर रिंग जो है इसे हमें निकालना होगा। इस रबर रिंग को निकालने के बाद आप देखेंगे अंदर दो लॉक हैं, जिनके बाद ये प्लास्टिक कवरिंग जो है उसे हम हटा पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इधर एक लॉक है और एक इस साइड लॉक है। तो ये दोनों लॉक जो है हमें ऊपर को उठाने होंगे, तभी ये जो प्लास्टिक की कवरिंग है ये निकलेगी। तो मैं स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से एक साइड की लॉक और दूसरी साइड की लॉक को चिमटी की सहायता से उठाऊंगा ऊपर साइड, और जिसके बाद ये कवरिंग जो है इसे मैं आगे की साइड निकाल लूँगा। आप देखेंगे इस तरह से लॉक्स को ऊपर साइड उठाने के बाद हम इसकी जो प्लास्टिक कवरिंग है उसे बड़ी आसानी से निकाल पाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो लॉक्स हैं दोनों साइड, इन लॉक्स को हमें थोड़ा ऊपर उठाना होता है तभी ये निकल पाएगी। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि चार स्क्रू लगे हैं, एक दो तीन चार। ऐसे ही साइड में भी काफ़ी सारे स्क्रूज जो हैं यहाँ पर लगे हुए आप देखेंगे। इन सभी स्क्रूज को अब हम अनस्क्रू करेंगे। तो सबसे पहले हम हेड के स्क्रू जो है उन्हें अनस्क्रू करते हैं। तो ये चारों स्क्रू जो हैं इन्हें हमने अनस्क्रू कर दिया है, जिसके बाद इसका हेड जो है उसे आप आसानी से रिमूव कर पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे इसका हेड जो है उसे हमने निकाल दिया है और इसी में इसके सॉकेट ड्राइव को आप देख पाएंगे। सॉकेट ड्राइव जो है उसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये स्क्रू हैं जिन्हें मैं साइड में रख देता हूँ और ये इसका सॉकेट ड्राइव है जिसमें सॉकेट जो है वो अटैच होता है। और यहाँ पर ये जो सॉकेट ड्राइव है इसका शेप आप देख पाएंगे कुछ इस तरह का है और ये हमारे मेन जो impact यूनिट है उसके साथ में इस तरह से कनेक्ट होता है। चलिए मैं impact यूनिट जो है उससे पूरा निकाल कर आपको बाहर दिखाऊंगा। ये जो सॉकेट ड्राइव है इसे मैं साइड में रख देता हूँ और ये आप देखेंगे काफ़ी भारी मेटल का एक यूनिट है जिसमें काफ़ी सारे गियर्स हैं और एक स्प्रिंग जो है वो भी अंदर लोड है। जब हम किसी नट को टाइट या लूज करते हैं ऐसी स्थिति में इसी स्प्रिंग द्वारा हैमरिंग होती है जो कि सॉकेट ड्राइव पर पड़ती है, जिससे नट को टाइट या लूज आसानी से किया जा सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे अंदर एक ब्रशलेस मोटर है जिसका हमें शाफ्ट दिख रहा है। यहाँ पर ये Impact Wrench ब्रशलेस मोटर वाली है। चलिए अब हम इसके बाकी स्क्रू जो हैं उन्हें अनस्क्रू कर दें, जिसके बाद हाउसिंग को हम खोलकर इंटरनल पार्ट्स जो हैं उन्हें देख पाएंगे। यहाँ पर इसकी ये हाउसिंग का अपर पार्ट मैंने निकाल दिया है, इसे मैं साइड में रख देता हूँ। अब आप देखेंगे इसके अंदर के सभी पार्ट्स आपको दिख रहे होंगे। सबसे पहला पार्ट जो मेन पार्ट है वो इसकी ब्रशलेस मोटर है। ये एक हाई पावर BLDC motor है। इस मोटर की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए ये ट्रिगर स्विच है। ट्रिगर स्विच के साथ ही एक और ये स्विच कनेक्ट रहता है जिससे हम मोटर की डायरेक्शन को रिवर्स या फॉरवर्ड कर सकते हैं। ब्रशलेस मोटर को ड्राइव करने के लिए BLDC motor driver है ये। इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर बैटरी कनेक्टर है। चलिए मैं सभी पार्ट्स को बाहर निकाल कर आपको दिखाता हूँ। ये आप देखेंगे मैंने हाउसिंग से सारे पार्ट बाहर कर दिए हैं। सबसे पहले आप देखेंगे ये ब्रशलेस मोटर है। ब्रशलेस मोटर में शाफ्ट जो है वो मैग्नेट का होता है और इस तरह की ये ब्रशलेस मोटर है। इसके अलावा यहाँ पर ब्रशलेस मोटर का ये ड्राइवर है जिसमें आप देखेंगे कि एक स्विच भी लगा है जो कि अलग-अलग मोड जो है इसी स्विच को प्रेस करके हम सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ एलईडीज़ हैं और ये बैटरी का कनेक्टर है जो कि ब्रशलेस मोटर ड्राइवर के साथ ही कनेक्ट है। यहाँ पर ये ट्रिगर स्विच है और ट्रिगर स्विच को प्रेस करके आप मोटर की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। डायरेक्शन को कंट्रोल करने के लिए आप देखेंगे ऊपर साइड ये प्लास्टिक का पार्ट लगा है, तो ये दोनों साइड पे ही आप इसे मूव कर सकते हैं जिससे कि मोटर की डायरेक्शन जो है उसे रिवर्स फॉरवर्ड किया जा सकता है। ब्रशलेस मोटर ड्राइवर के साथ ही एक एलईडी इंडिकेटर भी लगा है जो कि लो लाइट कंडीशन में काम करने में उपयोगी है। तो अब तक आपने इस Impact Wrench के इंटरनल पार्ट्स जो हैं उनके बारे में जान लिया है। चलिए अब हम इस Impact Wrench की टॉर्क टेस्टिंग जो है वो करके देखेंगे। तो ये Impact Wrench है और ये हमारे पास टॉर्क रेंच है। टॉर्क रेंच आप देखेंगे 300 एनएम तक का इससे टॉर्क जो है उसकी रीडिंग हम इसके द्वारा देख सकते हैं। यहाँ पर कार में लगा हुआ ये नट मैं पहले लूज़ करता हूँ। आप देखेंगे इस Impact Wrench ने बड़ी आसानी से इस नट को लूज़ कर दिया। अब मैं इस नट को टाइट करूँगा, लेकिन मैं यहाँ पर अब टॉर्क रिंच से 100 एनएम तक के टॉर्क के साथ इस नट को टाइट करूँगा। तो यहाँ पर मैं इस टॉर्क रिंच का इस्तेमाल करने वाला हूँ और मैं इस नट को 100 एनएम तक के टॉर्क के साथ टाइट करने वाला हूँ। आप टॉर्क रिंच में पॉइंटर से रीडिंग जो है वो देख पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने 100 एनएम तक के टॉर्क के साथ इस नट को टाइट कर दिया है। अब मैं अपने Impact Wrench की सहायता से इस नट को लूज़ करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैं Impact Wrench के सॉकेट ड्राइव में सॉकेट जो है उसे लगा देता हूँ और 100 एनएम तक के टॉर्क के साथ कसे हुए नट को आप देखेंगे इस Impact Wrench ने बड़ी आसानी से लूज़ कर दिया।
अब मैं यहाँ पर इस नट को 200 हंड्रेड mm तक के टॉर्क के साथ टाइट करने वाला हूँ। तो सॉकेट हमने नट में लगा दिया है और टॉर्क रिंच की सहायता से अब मैं 200 हंड्रेड mm तक के टॉर्क के साथ इस नट को टाइट करने वाला हूँ। आप रीडिंग जो है वो देख पाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने इस नट को 200 हंड्रेड mm तक के टॉर्क के साथ टाइट कर दिया है। अब मैं इस 200 हंड्रेड mm तक के टॉर्क के साथ टाइट किए गए नट को लूज़ करके दिखाता हूँ। तो ये impact रिंच क्या इस नट को लूज़ कर पाएगा? आप देखेंगे कि ये जो नट है काफ़ी टाइट था और इसे लूज़ करने में थोड़ा सा टाइम लगा, लेकिन इसने इसे लूज़ कर दिया। तो इस तरह से ये 200 हंड्रेड mm तक के टाइट नट को भी बड़ी आसानी से लूज़ कर पा रहा है। 200 हंड्रेड mm का टॉर्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि अब मैं इसकी सेटिंग जो है वो लो करके, यानी लो टॉर्क सेटिंग में इस नट को टाइट करता हूँ और हम ये देखेंगे कि ये लो टॉर्क सेटिंग में कितना नट को टाइट कर पाएगा। तो इस टाइट नट को अब हम अपने टॉर्क रेंच की सहायता से लूज़ करेंगे। तो यहाँ पर रीडिंग जो है वो आप देख पाएंगे। मैं इसे लूज़ करने वाला हूँ और आप देखेंगे कि ये लगभग 110 एनएम तक के टॉर्क के साथ नट को लो टॉर्क सेटिंग में टाइट कर सकता है। लो टॉर्क सेटिंग में impact रेंच की मोटर की स्पीड जो है वो काफ़ी कम होती है, जिसकी वजह से लो टॉर्क ही जनरेट होता है। तो नट को हमने लूज़ कर दिया है और अब हम impact रेंच की जो टॉर्क सेटिंग है उसे हाई करने वाले हैं। चूँकि अब impact रेंच की टॉर्क सेटिंग हाई है तो ऐसी स्थिति में अब हम नट को फिर से टाइट करेंगे और उसके बाद जो टॉर्क रेंच है उससे नट को लूज़ करके देखेंगे कि कितने एनएम तक के टॉर्क के साथ इसने हाई टॉर्क सेटिंग में हमारे नट को टाइट किया है। तो यहाँ पर अब हम अपने जो टॉर्क रेंच है उसके द्वारा इस नट को लूज़ करने वाले हैं। यहाँ पर जो रीडिंग आएंगी वो impact रेंच के हाई टॉर्क सेटिंग में नट को टाइट करने की रीडिंग्स होंगी। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये रीडिंग्स जो हैं लगभग 150 एनएम तक यहाँ पर हमने देखी, यानी हाई टॉर्क सेटिंग में ये impact wrench 150 newton metre के टॉर्क के साथ नट को टाइट कर सकता है। मैंने impact रेंच के कई सारे टेस्टिंग वीडियोस बनाए हैं और उनके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं। मेरे हिसाब से ये impact रेंच प्राइस के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। अगर आप इस impact रेंच को परचेस करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.